नमस्कार प्यारे साथियों, RPMBRIDGE यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर हम लोग बात करने वाले हैं, Bharat Ke Pramukh paryatan sthal। अच्छा, जो मध्य प्रदेश के पर्यटन स्थल हैं उसका ऑलरेडी एक हम वीडियो बना चुके हैं, तो वो आप जाके देख सकते हैं playlist में जाके। आज का जो टॉपिक है वो Bharat Ke Pramukh paryatan sthal, यानी कि पूरे भारत के जो मुख्य मुख्य पर्यटन स्थल हैं उनको यहाँ पर हमने लिया है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला ये टॉपिक, हमसे इस टॉपिक से भी क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं लगभग सभी एग्जामों में। तो टॉपिक ही बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है ये वीडियो, तो आप बिल्कुल अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो इसके बिल्कुल भी नहीं करना है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन उससे पहले जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि कोई भी नई वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन पहुंच सके आप तक, और उस नोटिफिकेशन पर क्लिक करके आप पूरा वीडियो अंत तक देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं, श्रृंखला की शुरुआत करते हैं। तो RPMBRIDGE यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए, जैसे कि टॉपिक में आपको दिखाई दे रहा होगा मोबाइल की स्क्रीन पर कि Bharat Ke Pramukh paryatan sthal, तो सबसे पहला जो हमारा है वो गेटवे ऑफ इंडिया। तो प्यारे साथियों, गेटवे ऑफ इंडिया जो है वो आपका मुंबई में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिम कार्बेट पार्क, तो जिम कार्बेट पार्क जो है नैनीताल उत्तराखंड में स्थित है। तो आपको याद रखना है कि जिम कार्बेट पार्क जो है वो नैनीताल उत्तराखंड में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंडिया गेट नई दिल्ली, तो प्यारे साथियों इंडिया गेट जो है वो आपका कहाँ पर है? नई दिल्ली में। चलिए आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रपति भवन, तो वो भी प्यारे साथियों आपका दिल्ली में है। आगे बढ़ते हैं। अफगान चर्च, अफगान चर्च जो है प्यारे साथियों वो आपका मुंबई में स्थित है, अफगान चर्च। चलिए आगे बढ़ते हैं। बॉटेनिकल गार्डन जो है वो शिवपुर कोलकाता में स्थित है। तो आपको याद रखना है प्यारे साथियों, जो बॉटेनिकल गार्डन है वो शिवपुर कोलकाता में स्थित है। सनसेट पॉइंट, सनसेट पॉइंट जो है वो माउंट आबू राजस्थान में बहुत ही अच्छी जगह है, घूमने लायक जगह, एक बार सभी लोग जरूर जाइएगा। सनसेट पॉइंट जो है वो आपका माउंट आबू राजस्थान में स्थित है, बहुत ही अच्छी जगह है। यहीं पर आपका दिलवाड़ा का जैन मंदिर है प्यारे साथियों, माउंट आबू पर ही। चलिए आगे बढ़ते हैं। चार मीनार हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है प्यारे साथियों, चार मीनार हैदराबाद तेलंगाना। आगे चलो। कांचीपुरम का मंदिर, प्यारे साथियों कांचीपुरम का जो मंदिर है वो चेन्नई में स्थित है। तो आपको याद रखना है कि अगर पूछा जाता है कांचीपुरम का मंदिर तो वो चेन्नई में स्थित है। मान मंदिर प्यारे साथियों ग्वालियर में स्थित है, तो आप ये भी अच्छी जगह है, मान मंदिर ग्वालियर। आगे बढ़ते हैं। कोणार्क मंदिर, कोणार्क मंदिर है जो आपका उड़ीसा यानी कि पुरी में स्थित है प्यारे साथियों। <clears throat> ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत ही पूछा जाता है लगभग सभी एग्जामों में, तो आपको याद रखना है कोणार्क मंदिर जो है प्यारे साथियों वो पुरी में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। जगन्नाथ मंदिर, ये भी आपका पुरी में स्थित है उड़ीसा में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खूब पूछा जाता है एग्जामों में। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौंसठ योगिनी मंदिर, तो प्यारे साथियों जो चौंसठ योगिनी मंदिर है वो आपका खजुराहो में स्थित है। चौंसठ योगिनी मंदिर खजुराहो में स्थित है।
चेन्ना केशव मंदिर, चेन्ना केशव मंदिर प्यारे साथियों बेलूर तमिलनाडु में स्थित है। प्यारे साथियों चेन्ना केशव मंदिर बेलूर में स्थित है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। लक्ष्मण मंदिर छतरपुर, बहुत ही अच्छी जगह है छतरपुर प्यारे साथियों। मध्य प्रदेश की जो छतरपुर जगह बहुत ही अच्छी जगह है, तो ज़रूर एक बार सभी लोग घूमने जाइएगा। लक्ष्मण मंदिर जो है प्यारे साथियों वो छतरपुर में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। प्यारे साथियों दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है वो माउंट आबू राजस्थान में है। और माउंट आबू को प्यारे साथियों और क्या कहा जाता है, अभी जस्ट हमने थोड़ी देर पहले देखा था सनसेट पॉइंट, तो सनसेट पॉइंट भी आपका माउंट आबू राजस्थान ही है। और दिलवाड़ा का जैन मंदिर भी माउंट आबू राजस्थान में स्थित है, बहुत ही अच्छी जगह है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गोविंद देव का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश में स्थित है। प्यारे साथियों गोविंद देव का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश। आगे बढ़ते हैं। राधा वल्लभ मंदिर, तो ये भी साथियों वृंदावन में ही उपस्थित है। राधा वल्लभ मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश। आगे बढ़ते हैं। विष्णुपद मंदिर, तो प्यारे साथियों जो विष्णुपद मंदिर है वो आपका गया बिहार में स्थित है। विष्णुपद मंदिर गया बिहार। आगे बढ़ते हैं। हर मंदिर पटना बिहार में स्थित है। प्यारे साथियों हर मंदिर पटना बिहार। आगे बढ़ते हैं। काली मंदिर कोलकाता पश्चिम बंगाल, तो प्यारे साथियों जो काली मंदिर है फेमस है वो आपका कोलकाता पश्चिम बंगाल में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। जैन मंदिर अजमेर राजस्थान, तो जैन मंदिर जो है प्यारे साथियों वो अजमेर राजस्थान में है। आगे बढ़ते हैं। रंग जी का मंदिर, तो प्यारे साथियों रंग जी का जो मंदिर है वो वृंदावन उत्तर प्रदेश में स्थित है। रंग जी का मंदिर। आगे बढ़ते हैं। शाह जी का मंदिर वृंदावन उत्तर प्रदेश, रंग जी का मंदिर वो भी वृंदावन में है और शाह जी का मंदिर वो भी वृंदावन में है। राधा वल्लभ मंदिर वो भी वृंदावन में है और गोविंद जी का मंदिर वो भी आपका वृंदावन उत्तर प्रदेश में है। आगे बढ़ते हैं। दीवाने खास आगरा फोर्ट में स्थित है। प्यारे साथियों दीवाने खास जो है वो आपका आगरा फोर्ट में है। आगे बढ़ते हैं। हाई कोर्ट मुंबई महाराष्ट्र में, हाई कोर्ट मुंबई महाराष्ट्र। आगे बढ़ते हैं। बड़ा इमामबाड़ा बहुत ही अच्छी जगह है, लखनऊ में है। बड़ा इमामबाड़ा और छोटा इमामबाड़ा दोनों ही आपके लखनऊ उत्तर प्रदेश में स्थित हैं। छोटा इमामबाड़ा लखनऊ उत्तर प्रदेश। आगे बढ़ते हैं। टीपू का महल बेंगलोर में स्थित है। प्यारे साथियों टीपू का जो महल है वो बेंगलोर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। लाल बाग भी आपका बेंगलोर में स्थित है। प्यारे साथियों लाल बाग जो फेमस है वो आपका बेंगलोर का है। चलिए आगे बढ़ते हैं। गोलघर पटना, तो प्यारे साथियों गोलघर जो है वो आपका पटना का फेमस है। पादरी की हवेली ये भी आपकी पटना में स्थित है। प्यारे साथियों पादरी की हवेली पटना। आगे बढ़ते हैं। विलियम फोर्ट कोलकाता पश्चिम बंगाल में। प्यारे साथियों विलियम फोर्ट बहुत ही अच्छी जगह है। विलियम फोर्ट जो है वो कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। आगे बढ़ते हैं। बीवी का मकबरा औरंगाबाद में है। प्यारे साथियों बीवी का मकबरा औरंगाबाद। आगे बढ़ते हैं। सफदरगंज का मकबरा तो दिल्ली में स्थित है। प्यारे साथियों सफदरगंज जो है वो आपका दिल्ली में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। जंतर मंतर ये आपका दिल्ली में भी है, जयपुर में भी है। ये टोटल चार जगह है प्यारे साथियों जंतर मंतर। तो चलिए फिलहाल यहाँ पर दिल्ली। आगे बढ़ते हैं। विवेकानंद रॉक मेमोरियल तमिलनाडु में स्थित है। प्यारे साथियों विवेकानंद रॉक मेमोरियल ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है तो आपको याद रखना है। विवेकानंद रॉक मेमोरियल जो है वो आपका तमिलनाडु में स्थित है। आगे बढ़ते हैं।
बेलूर मठ जो है वो प्यारे साथियों कोलकाता में स्थित है आपका बेलूर मठ कोलकाता। आगे बढ़ते हैं, आनंद भवन इलाहाबाद, तो प्यारे साथियों आनंद भवन जो है वो आपका इलाहाबाद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, लक्ष्मण झूला ऋषिकेश, बहुत ही अच्छी जगह, बहुत अच्छी जगह है कि एक बार घूमने जरूर जाइएगा ऋषिकेश सभी लोग। लक्ष्मण झूला है जो वो आपका ऋषिकेश में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, शांति निकेतन पश्चिम बंगाल, शांति निकेतन जो है प्यारे साथियों वो पश्चिम बंगाल में है। आगे बढ़ते हैं, तारापुर का मछलीघर मुंबई में स्थित है। तारापुर का मछलीघर जो है प्यारे साथियों मुंबई में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, साबरमती आश्रम अहमदाबाद, बहुत ही खास जगह है। गांधी जी ने यहीं से अपनी यात्रा की शुरुआत की थी साबरमती आश्रम से अहमदाबाद में। आगे बढ़ते हैं, Prince of Wales museum Mumbai में स्थित है। प्यारे साथियों Prince of Wales museum Mumbai में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, कनेरी की गुफाएं मुंबई में स्थित हैं। प्यारे साथियों कनेरी की जो गुफाएं हैं वो मुंबई में स्थित हैं। एलिफेंटा की गुफाएं वो भी प्यारे साथियों मुंबई में स्थित हैं। अजंता की गुफाएं प्यारे साथियों औरंगाबाद, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत पूछा जाता है एग्जाम में। अजंता की गुफाएं और एलोरा की गुफाएं, तो एलोरा की गुफाएं और अजंता की गुफाएं ये आपकी औरंगाबाद में स्थित हैं प्यारे साथियों। आगे बढ़ते हैं, एलोरा की गुफाएं तो ये भी औरंगाबाद में है। कंदरिया <coughs> कंदरिया महादेव मंदिर, ये बहुत ही अच्छा मंदिर है, ये आपका खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है। खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है प्यारे साथियों कंदरिया महादेव का मंदिर। आगे बढ़ते हैं, किशोर सागर कोटा राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों। जो किशोर सागर है वो आपका कोटा राजस्थान में स्थित है। अन्ना सागर बहुत ही अच्छी झील है, बहुत ही अच्छा लगता है वहाँ पर, ये घूमने लायक जगह है। अन्ना सागर झील जो है वो आपकी अजमेर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, फिरोज शाह कोटला मैदान जो आपका दिल्ली में है प्यारे साथियों। पिछोला झील उदयपुर में है, तो उदयपुर को प्यारे साथियों लेक ऑफ सिटी यानी कि झीलों की शहर बोला जाता है। उदयपुर राजस्थान को बहुत ही बेहद इंपॉर्टेंट जगह है, बहुत ही अच्छी जगह है, एक बार ज़रूर जाइए, जगह बहुत अच्छा लगता है। तो पिछोला झील जो है प्यारे साथियों वो उदयपुर राजस्थान में स्थित है। काकरिया झील अहमदाबाद में स्थित है प्यारे साथियों, काकरिया झील अहमदाबाद। चलिए आगे बढ़ते हैं, दरगाह अजमेर शरीफ अजमेर में है, तो ये भी बहुत ही अच्छी जगह है, बिल्कुल बहुत ही घूमने लायक जगह है। दरगाह अजमेर शरीफ अजमेर में स्थित है प्यारे साथियों। मेहरगढ़ दुर्ग जो है वो आपका जोधपुर में स्थित है प्यारे साथियों, मेहरगढ़ दुर्ग जोधपुर। आगे बढ़ते हैं, मदन महल आपका जबलपुर में मध्य प्रदेश में स्थित है प्यारे साथियों, मदन महल। आगे बढ़ते हैं, मृगनयनी का महल ग्वालियर में स्थित है प्यारे साथियों, मृगनयनी का महल ग्वालियर। आगे बढ़ते हैं, धार का किला धार मध्य प्रदेश में स्थित है। धार का किला धार मध्य प्रदेश में स्थित, धार जो है मध्य प्रदेश का एक स्थान है। आगे बढ़ते हैं, गोलकुंडा का किला हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है प्यारे साथियों, गोलकुंडा का जो किला है वो हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, कोचीन का किला केरल में स्थित है प्यारे साथियों, कोचीन का किला केरल में स्थित है। विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ राजस्थान, बहुत ही अच्छा किला है, घूमने लायक पॉइंट है, बहुत ही अच्छी जगह है, बहुत अच्छा लगता है वहाँ पर घूमने जाने में। तो विजय स्तंभ जो है वो चित्तौड़गढ़ राजस्थान में स्थित है। कुतुब मीनार दिल्ली में स्थित है, इसको तो बताने की जरूरत है ही नहीं, सभी को पता है। आगे बढ़ते हैं, ढाई दिन का झोपड़ा ये है वो अलवर राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों, आपको याद रखना है। मूसी रानी की छतरी जो है वो अलवर राजस्थान में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, फतेह सागर झील उदयपुर राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों, फतेह सागर झील जो है वो उदयपुर राजस्थान में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जयसमंद ये भी उदयपुर राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों। जयसमंद झील जो है वो उदयपुर राजस्थान में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डीग महल डीग राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों। जो डीग महल है वो डीग राजस्थान में स्थित है। ये इंपॉर्टेंट जगह है, अच्छी जगह है, घूमने लायक जगह है, तो आपको याद रखना है कि जो डीग महल है वो डीग राजस्थान में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जूनागढ़ का किला बीकानेर में स्थित है। बीकानेर भी प्यारे साथियों राजस्थान की बहुत ही अच्छी जगह है, तो जूनागढ़ का जो किला है वो बीकानेर में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कानपुर महल, ये बड़ा कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन, इनको आपको याद रखना है। कानपुर नाम सुन के आपको कानपुर टिक नहीं कर देना है। कानपुर महल जो हुआ है आपका धौलपुर राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों। कानपुर महल जो है वो धौलपुर राजस्थान में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अनिरुद्ध का महल बूंदी फोर्ट राजस्थान में, बूंदी राजस्थान का एक जिला है, बहुत ही अच्छी जगह है। तो अनिरुद्ध का जो महल है वो बूंदी फोर्ट राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों। चलिए आगे बढ़ते हैं। जंतर मंतर आपका जयपुर में स्थित है प्यारे साथियों, तो आपको याद रखना है जंतर मंतर एक देखो दिल्ली में भी है, जयपुर में भी, टोटल चार जगह है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाहरगढ़ फोर्ट ये भी आपका जयपुर में स्थित है प्यारे साथियों। नाहरगढ़ फोर्ट जो है वो आपका जयपुर राजस्थान में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जगमोहन महल, तो प्यारे साथियों जगमोहन महल है वो आपका कोटा में स्थित है, तो आपको याद रखना है जगमोहन महल कोटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भरतपुर का किला प्यारे साथियों भरतपुर राजस्थान में स्थित है। भरतपुर राजस्थान की स्टार्टिंग पॉइंट है, यानी कि आगरा तक, आगरा की तरफ से आप जाएंगे तो भरतपुर बिल्कुल स्टार्टिंग में है। तो भारत का किला भरतपुर का किला प्यारे साथियों भरतपुर में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हवा महल जयपुर में स्थित है प्यारे साथियों, तो याद रखना है कि जो हवा महल है वो आपका जयपुर में स्थित है। अच्छी जगह है, बहुत ही घूमने लायक जगह है, बड़ा अच्छा लगता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सुख निवास बूंदी राजस्थान, तो बूंदी राजस्थान का एक ज़िला है, बहुत ही अच्छी जगह है, तो आपको याद रखना है कि सुख निवास जो है वो बूंदी राजस्थान में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। उम्मेद भवन जोधपुर राजस्थान में स्थित है। उम्मेद भवन जो है प्यारे साथियों जोधपुर राजस्थान में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। आराम बाग आगरा में स्थित है प्यारे साथियों, जो आराम बाग है वो आपका आगरा में स्थित है, तो आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। लाल किला दिल्ली में स्थित है प्यारे साथियों, जो लाल किला है वो आपका दिल्ली में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। हुमायूं का मकबरा ये भी आपका दिल्ली में स्थित है प्यारे साथियों। हुमायूं का जो मकबरा है वो भी दिल्ली में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। शालीमार बाग श्रीनगर में स्थित है। ये बहुत ही खास जगह है, बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही अच्छी जगह, बेहद अच्छा नज़ारा है यहाँ पर। शालीमार बाग जो है प्यारे साथियों श्रीनगर में स्थित है। तो आगे बढ़ते हैं। सेंट जॉर्ज किला ये चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है प्यारे साथियों। जो सेंट जॉर्ज किला है वो चेन्नई तमिलनाडु में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। शेर शाह का मकबरा सासाराम बिहार में स्थित है प्यारे साथियों। ये भी बहुत अच्छी घूमने लायक जगह है, शेर शाह का मकबरा सासाराम बिहार। आगे बढ़ते हैं। डच महल कोची केरल में स्थित है प्यारे साथियों। जो डच महल है वो कोची केरल में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। फतेहपुर सीकरी आगरा उत्तर प्रदेश प्यारे साथियों, जो फतेहपुर सीकरी है वो आगरा उत्तर प्रदेश में है, इंपॉर्टेंट जगह है। सहेलियों की बाड़ी उदयपुर राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों। सहेलियों की जो बाड़ी है वो उदयपुर राजस्थान में स्थित है। आगे बढ़ते हैं। रानी की बाड़ी बूंदी राजस्थान में स्थित है प्यारे साथियों। रानी की जो बाड़ी है वो बूंदी राजस्थान में स्थित है।
आगे बढ़ते हैं, पुराना किला दिल्ली में स्थित है प्यारे साथियों, तो आपको याद रखना है कि पुराना किला जो है वो दिल्ली में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सती बुर्ज, सती बुर्ज जो इंपॉर्टेंट जगह है वो मथुरा उत्तर प्रदेश में स्थित है प्यारे साथियों। सती बुर्ज जो है मथुरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, अकबर का मकबरा सिकंदरा उत्तर प्रदेश में स्थित है प्यारे साथियों। अकबर का मकबरा जो है वो सिकंदरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। अकबर का किला इलाहाबाद में स्थित है प्यारे साथियों। जो अकबर का किला है वो इलाहाबाद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, चश्मा शाही जम्मू कश्मीर में स्थित है प्यारे साथियों। जो चश्मा शाही है वो आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, एतमादौला का मकबरा <clears throat> आगरा आगरा में स्थित है प्यारे साथियों। एतमादौला का जो मकबरा है वो भी आपका आगरा में ही स्थित है। आगे बढ़ते हैं, निशांत बाग, ये भी बहुत अच्छी जगह है आपकी जम्मू कश्मीर में स्थित है, इंपॉर्टेंट घूमने लायक जगह है, बड़ा आनंद आता है वहाँ पर। निशांत बाग जो है प्यारे साथियों वो जम्मू कश्मीर में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, शीश महल आगरा में स्थित है प्यारे साथियों। शीश महल जो है वो आपका आगरा में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, खास महल, ये भी आपका आगरा में स्थित है प्यारे साथियों। जो खास महल है वो भी आपका आगरा में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, खिड़की मस्जिद आपकी दिल्ली में स्थित है प्यारे साथियों। जो खिड़की मस्जिद है वो आपकी दिल्ली में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, शेर शाही मस्जिद ये पटना में स्थित है प्यारे साथियों। शेर शाही मस्जिद जो है वो आप प्यारे साथियों पटना में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, मक्का मस्जिद हैदराबाद में स्थित है प्यारे साथियों। जो मक्का मस्जिद है वो हैदराबाद में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, पत्थर की मस्जिद ये भी आपकी पटना में स्थित है प्यारे साथियों, तो याद रखना है पत्थर की मस्जिद आपकी पटना में स्थित है। अच्छा, पत्थर की मस्जिद पटना में स्थित है और पत्थर मस्जिद जो है वो आपकी जम्मू कश्मीर में भी है, तो आपको याद रखना है पत्थर की मस्जिद तो आपकी पटना है और पत्थर मस्जिद तो प्यारे साथियों जम्मू कश्मीर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मोती मस्जिद आगरा फोर्ट, तो प्यारे साथियों जो मोती मस्जिद है वो आपकी आगरा फोर्ट है और जामा मस्जिद वो दिल्ली में है। मोती मस्जिद आगरा फोर्ट, जामा मस्जिद दिल्ली। चलिए आगे बढ़ते हैं, मोती मस्जिद दिल्ली फोर्ट में भी स्थित है प्यारे साथियों। मोती मस्जिद जो है दिल्ली फोर्ट में भी स्थित है। आगे बढ़ते हैं, हजरत बल मस्जिद, तो प्यारे साथियों हजरत बल मस्जिद जो है वो आपकी श्रीनगर कश्मीर में स्थित है प्यारे साथियों। बहुत ही इंपॉर्टेंट जगह, अच्छी जगह है। हजरत बल मस्जिद जो है प्यारे साथियों श्रीनगर कश्मीर में स्थित है। चरार ए शरीफ ये भी आपका श्रीनगर कश्मीर में स्थित है प्यारे साथियों। चरार ए शरीफ जो है वो भी आपकी श्रीनगर में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नाखुदा मस्जिद कोलकाता में स्थित है प्यारे साथियों। जो नाखुदा मस्जिद है वो भी आपके कोलकाता में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता में, ये बहुत ही खास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विक्टोरिया मेमोरियल जो है प्यारे साथियों कोलकाता में स्थित है। केंद्रीय सचिवालय वो भी आपका नई दिल्ली में स्थित है प्यारे साथियों। केंद्रीय सचिवालय नई दिल्ली। चलिए आगे बढ़ते हैं, लक्ष्मी नारायण मंदिर है प्यारे साथियों दिल्ली में स्थित है, तो याद रखना है कि लक्ष्मी नारायण मंदिर जो है प्यारे साथियों दिल्ली में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, द्वारकाधीश का मंदिर प्यारे साथियों मंदिर मथुरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। द्वारकाधीश का जो मंदिर है मथुरा उत्तर प्रदेश में स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जामा मस्जिद आगरा में स्थित है प्यारे साथियों। जो जामा मस्जिद है वो आपकी आगरा में स्थित है। तो प्यारे साथियों टॉपिक आपका यहीं कंप्लीट होता है। तो ये थे भारत भारत के प्रमुख पर्यटन स्थल। तो आज इस टॉपिक में आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कुछ ही देर में एक नए टॉपिक के साथ। तो जो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और वीडियो आपको कैसा लगा एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताना है। वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। श्रृंखला में जुड़ने जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। RPMBRIDGE YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। धन्यवाद।